वेलकम बैक फ्रेंड्स आपका इन्वेस्मेंट्स के यूट्यूब चैनल पे फिर से आपका स्वागत है तो आज मार्केट ने वन साइट सेल आफ दिखा ही दिया आप अगर हमारी स्टॉक मार्केट अपडेट सीरीज के वीडियोज रेगुलरली देखते हैं तो आपको पता होगा हम पिछले कुछ वीडियोज में ये कह रहे हैं कि बाजार को उपर जाने के लिए निफ्टी का 17,800 का स्टीफ रेजिस्टन्स प्रॉबलम कर सकता है और वैसा ही हमें देखने मिला अगर आपको याद हो हमने आपको राई दी थी कि बिल्कुल ही बुलिश या बिल्कुल ही बैरिश बनके ट्रेड नहीं करना है तो अगर आपने ये वीडियो सीरेसली नहीं लिया है तो डेफिनिटली अब आपको पता लग गया होगा कि जो analysis हम आपको present करते हैं वो आपके लिए कितना जरूरी है देखिए share बाजार में काम्याब होने के लिए आपको हर बार सही होना जरूरी नहीं है बस दूसरों से हमें ज्यादा बार सही होना है यही फरक होता है 95% लोग loss करते हैं और 5% लोग कमाते हैं अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा हो तो आपको याद होगा हमने ऐसा prediction किया था कि बाजार में volatility देखने मिल सकती है जिससे आपको अपनी positions oversize नहीं करनी है तो अगर आपने अपनी positions oversize की है तो आज शायद आपको realize हो गया होगा कि कितनी important जानकारी हम आपको हमारे stock market update वीडियो सीरीज में देते हैं तो चलिए जैसे हमने जाना कि अगर nifty 17300 से एक सीधा 17200 का move लेती है तो एक चिंता जनक बात है और ये आज प्रूव भी बाजार ने करके दिखाया तो अब हमें थोड़ा cautious होना होगा हमने आपको बताया था कि 17200 निफ्टी के लिए एक support है तो अब आपको क्या करना है कि अगर आज के दिन का निफ्टी ने जो low बनाया है जो की है 17119 अगर ये low कल break होता है वैसे ही selling pressure एक देखने को और मिल सकता है और निफ्टी हमारे support 17200 पे बंद आई है करती है जो की है 17536 तो फिर एक up move और थोड़ा देखने को मिल सकता है बट इतना powerful move मिलने के chances थोड़ा कम नजर आ रहे हैं तो on front आज का move देखें तो sensex आज करीब 1000 point गिरा है आज केवल PSU bank एक ऐसा sector था जो की अच्छी खरीदारी दिखा रहा था मैटल और पावर स्टॉक्स में सबसे ज़्यादा विक्वाली हमको आज देखने मिली इसके अलावा बाकी सेक्टर्स भी लाल जंडे में बंद हुए जैसे की आटो, FMCG, बैंक, हेल्थ केर, रियल्टी जिनमें 1-2% का steep fall देखने को मिला था BSC mid cap और small cap भी करीब 1% से ज़्यादा तूटा था आज का move देखने के बाद ये साफ दिखाई दे रहा है कि जब तक 9 February को RBI की meeting नहीं होती तब तक बाजार और investors को volatility का सामना करना पड़ सकता है तो यही राय है वापिस कहना चाहेंगे कि बिलकुल ही bearish और बिलकुल ही bullish बनके trade मत लीजेगा क्योंकि यह volatility उपर नीचे घूमती हुई देखने मिल सकती है जैसे हमने पिछले videos में भी बात की थी Global Qs की वजह से Indian markets में भी sentimentals दिखाई दे सकते हैं तो जो भी हम आपको कह रहे हैं उसे बिलकुल भूलना नहीं है आच्री सिमेंट्स का 3rd quarter का result आया था जिनमें उन्होंने 492 करोर रुपए का profit बनाया है 21.5% के jump के साथ अदानी विलमार कल के दिन list हो सकता है आशा है कि एक positive opening मिले मैं आपको बता दूँ अदानी विलमार इंडिया की 3rd largest FMCG कमपनी है आज 10.30 बजे के बाद news आई थी कि इंडिया में पहली बारी पिछले 31 दिन में एक लाख COVID-19 केसिस हुए इस news के बाद और तेजी से fall बाजार में आज हमने देखा अगर आप वेदान फेशन IPO में अप्लाई करने वाले हैं तो हम आपको बता देना चाहते हैं कि कल 8 फरवरी को वेदान फेशन का IPO अप्लिकेशन बंद हो जाएगा अप्लाई करने से पहले आप हमारे वेदान फेशन IPO रिव्यू का वीडियो उपर आई बटन पर क्लिक करके ज़रूर देख लीजेगा टॉप गेनर्स में आज थे पावर ग्रीड, ONGC जो की बढ़ते क्रूड ओल के रेली से मजबूत ही दिखा रहा है NTPC और Shree Cements में भी अच्छी खरीदारी देखने को मिली Top Losers में थे Tata Consumer, HDFC Bank और HDFC Life आप वेट कर रहे हैं कल के Stock Recommendations के लिए तो Stock Recommendations देने से पहले हम आपको एक cautious note देना चाहेंगे कि जो Stop Loss के साथ हम Recommendations दे रहे हैं उसे strictly follow करते रहिएगा जिसे on overall basis आप Profit Generate कर सकते हैं देखिए ये बात हमें माननी होगे कि Share Market में 95% लोग Loss करते हैं बट आप ये भी समझे कि कितने लोग उनमें से बिना सीखे ट्रेडिंग करना शुरू कर देते हैं जबकि जो 5% लोग है वो उतना कमाते हैं जितना 95% लोग गवाते हैं तो आपको सीख कर ही ट्रेडिंग करनी है अगर आप हमारी प्लेलिस्ट में देखो जिनमें हमने स्टूडेंट्स के Feedback record किये हैं आप उनका confidence वीडियो में साफ देख पाओगे कि सीख के ट्रेडिंग करने से कितना बड़ा फरक आता है मेहनत हम सब लोग करते हैं लेकिन मेहनत भी तो एक सही दिशा में करनी चाहिए तो हम आपको यही कहना चाहते हैं कि ट्रेडिंग सीख कर ही कीजिएगा अगर नहीं पता कैसे करना है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं 8460909037 पर जिसे आप मुझे से बात करके 1-2-1 काउंसिलिंग भी ले सकते हैं तो कल दो स्टॉक्स हम आपको रेकमेंड करना चाहेंगे पहला है अंबूजा सीमेंट जिसे आप 386 पे बाई करके 390, 395 के टारगिट लगा सकते हैं और 374 का हमारा SL रहेगा दूसरा स्टॉक है बायोकॉन बायोकॉन पिछले काफी से से मजबूती दिखा रहा है 405 की सेफ एंट्री से आप बाई कर सकते हैं 410 का टारगेट लेके और 415 का SL मेंटेन करना होगा तो ये सारी जानकारी हमने आपको मुहिया करवाई है जो डेफिनिटली आपके काम आती होगी अगर आप सीख रहे हैं और ट्रेडिंग भी कर रहे हैं तो आपको हमारे हर वीडियो को जरूर देखते रहना है क्योंकि as a trader आपको updated रहना जरूरी है चाहे वो आपका portfolio हो या बाजार की स्थीती तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में मुस्कुराते रहिएगा सीखते रहिएगा और कमाते रहिएगा क्योंकि सारा खेल सिखाने वाले का है गुडबाई टेक केर